हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप लोग का NCERT ZONE में। haryana gk डिस्कस कर रहे हैं। इसमें हम अभी डिस्कस करने वाले हैं irrigation और एनर्जी। एनर्जी पूरा कंप्लीट कर चुके हैं, irrigation वाला इसमें थोड़ा बहुत बचा हुआ है। कुछ मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट का लोकेशन है वो सब डिस्कस कर लेते हैं, कुछ गवर्नमेंट की इनिशिएटिव है, तो लास्ट वीडियो ये हमारा हो जाएगा इसमें कवर। तो ये है हरियाणा का मैप, आप देख सकते हो, ये है मैप डिस्ट्रिक्ट वाइज। ये हमारे कुछ कोर्स है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। इस नंबर पे आप मैसेज करके कुछ भी पता कर सकते हो। चलिए शुरू करते हैं। ये हमारे करंट अफेयर्स का कोर्स है, ये सब हम पिछले वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं, यहाँ से हमें डिस्कस करना है। कुछ मल्टीपर्पस irrigation प्रोजेक्ट है। सबसे पहले एक irrigation प्रोजेक्ट है जिसका पहला नाम था ताजेवाला बैरेज, ताजेवाला बैरेज, ठीक है ना। इसको बाद में 1999 में इसको हाथीकुंड बैरेज का नाम दे दिया गया। इसमें थोड़ा सा मॉडिफिकेशन वगैरह हुआ, ये बात याद रखिए। ये बैरेज कब बना था? 1873 में, ठीक है ना। जगह का नाम क्या था? यमुनानगर डिस्ट्रिक्ट, हरियाणा में। यमुनानगर कहाँ पे लोकेशन है आपको पता होना चाहिए, ये है यमुनानगर, ठीक है, यमुनानगर यहाँ पे है, हाथीकुंड बैरेज बनाया गया ना। चलिए, और it was completed, it was regulated the flow of Yamuna river. कहाँ कहाँ irrigation के लिए? उत्तर प्रदेश में irrigation के लिए, मतलब यमुना रिवर को रोको और फिर आप जगह जगह कैनाल के मदद से पहुँचाओ। यहाँ पे आप एनर्जी भी जनरेट कर सकते हो, और भी बहुत सारे फायदे हैं, ठीक है। पहले बैरेज के, तो बैरेज क्या होता है, एक वाटर को रोकता है, फिर आप इसको कैनाल के माध्यम से अलग अलग जगह पहुंचा सकते हो। इसमें दो कैनाल थे, एक है वेस्टर्न यमुना कैनाल और एक ईस्टर्न यमुना कैनाल, एक वेस्ट वाला पार्ट और एक ईस्ट वाला पार्ट। समझ में आया ना, कोई दिक्कत नहीं। इसी को हाथी कुंड, हथनी कुंड बैरेज में बाद में कर दिया। ये हथनी कुंड भी आपको थोड़ा बहुत करना है, ठीक है। और एक्चुअली बैरेज क्या करता है, पानी को रोकता है ना, तो बहुत जगह ये थोड़ा सा छोटा-छोटा स्मॉल रिजर्वायर भी बना देता है, और ये इसलिए थोड़ा बहुत ये वेटलैंड का काम करने लगता है। बहुत सारे वाटर बर्ड्स, बर्ड्स भी आते हैं। तो जितना हमें बैरेज के नुकसान है तो फ़ायदे भी बहुत ज़्यादा है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है जवाहरलाल नेहरू irrigation प्रोजेक्ट। ये कहाँ पे है? भाखड़ा नांगल के, भाखड़ा जो कनाल है उसके अलोंग इसको बनाया गया है। 1976 में इनिशिएट किया गया है, याद रखिएगा। यहाँ से पानी दो जगह जाती है, एक है महेंद्रगढ़ डिस्ट्रिक्ट और भिवानी डिस्ट्रिक्ट, ठीक है ना। महेंद्रगढ़ डिस्ट्रिक्ट और भिवानी डिस्ट्रिक्ट, बस याद रख लीजिएगा थोड़ा बहुत, ठीक है। चलिए, आगे हम डिस्कस करते हैं, कुछ और है। एक है ओटू बैरेज, ओटू बैरेज, इसको एक और नाम है ओटू हेड बोला जाता है। ये एक मजोनरी वेयर है। वेयर भी एक टाइप का मान लो समझ लो छोटा सा बैरेज है। यहाँ पे थोड़ा सा डिफ्रेंशिएट दिया है। बैरेज ये हाई कंट्रोल ऑफ फ्लो को करता है और सिंपल है, गेट वेट लगाया जाता है, लेकिन इसमें उतना ज़्यादा नहीं होता है, उतना ज़्यादा हमें करने की ज़रूरत नहीं होती। बट ये वर्ड समझिए, मजोनरी का मतलब स्टोन वगैरह सब बना के नहीं, स्टोन वगैरह सब बना के ज़्यादा बहुत बड़ा स्ट्रक्चर नहीं, जैसे नेचुरल ही स्टोन वगैरह सब बना दिया जाता है और फिर पानी के फ्लो को थोड़ा कंट्रोल किया जाता है फिर इधर उधर। लेकिन ये जो बैरेज होता है ना वो बहुत ज़्यादा खर्चा लगता है क्योंकि प्रॉपर बनाया जाता है, ठीक है ना। और इसको लो हेड डैम भी बोलते हैं। कहाँ पे? घाघर हरका रिवर पे, याद रखिए कहाँ पे? घाघर हरका रिवर पे, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और ये क्या करता है, छोटा सा वाटर, मैंने आपको बताया था ना कि ये क्या करेगा, छोटा सा आप पानी रोकोगे तो रिजर्वायर टाइप का बनेगा ना, क्योंकि पानी रोक रुक रहा है, उसके बाद आप कनाल के माध्यम से तो ये रिजर्वायर बनेगा ना, ये बात ध्यान रखिएगा। और यहाँ पे एक लेक है धानुक लेक, याद रखिएगा। ओटू जो सिरसा डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे, ये बात याद रखिए। ओटू एक्चुअली विलेज के नाम पे है, ठीक है ना। It is a feeder of, obviously कोई रिजर्वायर पानी जमा होगा, आप वहाँ से आप दो कैनाल को पहुँचा सकते हो। एक है नदन घाघर कनाल और एक सदन घाघर कनाल। याद रखने की जरूरत नहीं, आपको पता ही है। ये पानी जाता है कहाँ पे, राजस्थान स्टेट के नदन वाले साइड पे, ठीक है। 2002 में नया टूरिस्ट कॉम्प्लेक्स इनाग्रेट किया गया था इस बैरेज के पास, ठीक है ना। और ये नाम किनका दिया गया यहाँ पे, चौधरी देवीलाल जी का, चौधरी देवीलाल वेर करके नाम दिया गया, क्योंकि हमारे जो फॉर्मर चीफ मिनिस्टर थे हरियाणा के, उनका नाम था चौधरी देवीलाल, ठीक है। तो ओ टू रिजर्वायर ये नेम, ठीक है। इसलिए कभी-कभी क्योंकि ये लेक जो है ना इसी रिजर्वायर पे बना है, तो धानुक लेक रिजर्वायर को हम ओ टू रिजर्वायर भी बोल देते हैं। दोनों अगर आपके क्वेश्चन में आए तो दोनों एक ही चीज़ है ऑलमोस्ट, ठीक है। उसके बाद भिवानी लिफ्ट irrigation प्रोजेक्ट है, ये नॉर्मल कोई याद नहीं रखना है, ठीक है ना। इसको एक और नाम दिया जाता है बीरेंद्र नारायण चक्रवर्ती प्रोजेक्ट, भिवानी डिस्ट्रिक्ट में। तो आप ज़्यादा याद करने चाहिए, ताजे वाला याद कर लो, हाथी हथनी कुंड तो याद ही हो गया, जवाहर नेहरू, आपको प्लीज़ लोकेशन आपको याद रखना चाहिए। और अगर टफ किया ना तो ज़्यादा से ज़्यादा क्या पूछ सकता है, क्रोनोलॉजी पूछ सकता है कि कौन पहले बना है या कौन बाद में बना है। ये अगर टफ किया तो ये इसके कैनाल नहीं पूछेंगे, क्योंकि आपको कैनाल वैसे भी आप बता दोगे, यमुना नगर में है, यमुना रिवर से तो यमुना कैनाल, घाघरा रिवर से तो घाघरा कैनाल, तो याद करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। कुछ और irrigation प्रोजेक्ट है, छोटे मोटे है। Narwana lift irrigation project, Narwana lift irrigation project ये है झिंड में, जिंद में, ठीक है ना। लरवान नरवाना लिफ्ट irrigation प्रोजेक्ट जिंद में, ठीक है। उसके बाद Nangal lift irrigation project Ambala में है, Nangal lift irrigation project Ambala में। लोहारू लिफ्ट irrigation प्रोजेक्ट, इसको इंदिरा गांधी कैनाल प्रोजेक्ट बोलते हैं, ये कई जगह पे है, लंबा है बिल्कुल। भिवानी, महेंद्रगढ़ और झज्जर, भिवानी, भिवानी, महेंद्रगढ़, झज्जर, ठीक है। उसके बाद मेवात तो मेवात में ही होगा। Dadupur Nalvi canal irrigation project है यमुनानगर, ये अम्बाला और कुरुक्षेत्र में है। ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं क्योंकि छोटा छोटा है, ठीक है। कुछ region wise irrigation system Haryana की बात करते हैं। सबसे पहले नॉर्थ ईस्टर्न सिस्टम, ऊपर की बात हम कर रहे हैं, नॉर्थ ईस्टर्न वाला पार्ट अगर ऐसे करेंगे ना तो ये वाला आएगा नॉर्थ ईस्टर्न में। आप इस ये वेस्टर्न पार्ट में आएगा, इसको आप नॉर्थ ईस्ट नहीं करें क्योंकि कंट्रोल नॉर्थ ये है ना। तो यहाँ पे ये पे ये जो है अम्बाला वाला पार्ट हम बात करते हैं, ये वाला पार्ट, और शिवालिक हिल्स वाला पार्ट यहाँ पे है, शिवालिक हिल्स, ये बात हमें पता ही है। यहाँ पे रेनफॉल ठीक ठाक हो जाता है इवन, क्योंकि आपको पता है ना आती है रिवर तो अपने साथ बहुत सारा न्यूट्रिएंट लेके आती है, तो ऊपर वाला जो ज़मीन होगा, ये वाला एरिया होगा, काफ़ी फर्टाइल होगा, ठीक है ना। और उसके बाद हुआ क्या कि after the construction of Nangal lift irrigation project के कारण कि अम्बाला डिच जो हमने देखा ना पिछले वीडियो उसमें ये वाला, तो अम्बाला को देखो एक तो पहले से ही थोड़ा फर्टाइल ज़मीन है, अब उसको इरिगेशन भी मिल गया तो खेती अच्छे से नहीं क्यों होगी ये बताओ आप, ठीक है। यहाँ पे, ठीक है ना, जमीन तो था ही, देखो जब एक होता है जमीन ही बंजर होना, जमीन तो था ही अच्छा, पहले पानी की कमी थी, अब पानी भी मिलने लगा इतने एक एकड़ ऑफ लैंड में, टोटल पचहत्तर बिलियन, ये सब ध्यान नहीं रखना है, ठीक है। अब सेंट्रल रीजन की बात करते हैं, जो उसमें कौन आ गया, कुरुक्षेत्र आ गया, करनाल आ गया, कैथल आ गया, रोहतक वाला, सोनीपत, यहाँ पे यहाँ भी ठीक ठाक आ जाती है, इसीलिए यहाँ पे मेज की, मक्के की खेती होती है, पैडी की खेती होती है, ठीक है ना। और उसके बाद राबी क्रॉप्स भी यहाँ पे ट्यूबवेल के मदद से उगाया जाता है, राबी क्रॉप्स भी, ठीक है। आप मुझे बता सकते हो राबी क्रॉप्स किसकी बात कर रहे हैं? देखो दो टाइप के होते हैं, रबी और एक होता है खरीफ। खरीफ क्रॉप्स वो होते हैं जो रेनी सीजन में होते हैं, rabi crops in the sense wheat वगैरह, वीट, उसके बाद मस्टर्ड वगैरह सब, ये सब किसके इनमें बहुत कम पानी की ज़रूरत होती है, तो इसे ट्यूबवेल वगैरह से काम चला लेते हैं।
साउथ ईस्टर्न रीजन की बात करते हैं, साउथ और ईस्टर्न यानी ये वाला रीजन, तो इसमें गुरुग्राम है, फरीदाबाद है। यहाँ पे रेनफॉल थोड़े सा कम होते हैं, लेकिन यहाँ पे मेजर क्रॉप्स कौन कौन है, मेज, बार्ली, मिलेट, ओट। जो बार्ली वगैरह होगा या मिलेट, ये थोड़े से कम पानी में भी चल जाते हैं, ठीक है ना, irrigation हो जाता है। सैंडी एरिया की बात करते हैं, जो एरिया टक टच नहीं होता है राजस्थान से, उसकी बात करते हैं, जैसे सिरसा, हिसार, भिवानी, महेंद्रगढ़, इन एरिया में, ठीक है ना। यहाँ पे रेनफॉल ऑलमोस्ट नील के बराबर होता है, तो बार्ली, मिलेट ये सब बिना पानी के हो जाता है। इवन वीट, ग्राम, थोड़ा बहुत ट्यूबवेल वगैरह सब, स्प्रिंकल्स, स्प्रिंकल्स आपको पता ना, ऐसे करके ऐसे नहीं घूमता रहता है, चारों तरफ पानी छिड़काव करता रहता है ये सब, ठीक है। कुछ गवर्नमेंट की इनिशिएटिव, उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव नहीं है जो आपको पूछ दे, ठीक है ना। एक इंटीग्रेटेड माइक्रो irrigation स्कीम है जिसमें कैनाल और इम्प्लीमेंट किया गया है H A R E D A के द्वारा। इस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। लिफ्ट irrigation प्रोजेक्ट स्कीम है, ठीक है ना, आगरा कैनाल स्कीम है, ये सब छोटे छोटे स्कीम है, तो इसके बारे में उतना डीप हमें नहीं जाना है। चार डैम अंडर कंस्ट्रक्शन है, तो अंडर कंस्ट्रक्शन पे क्यों पूछेंगे, पूछना होगा ना तो बना बनाया नहीं पूछेगा, ठीक है ना। तो थोड़ा बहुत ये लिख सकते हैं अगर आपको मेंस में लिखना हो कि क्या क्या गवर्नमेंट इन irrigation के लिए कर रही है और क्या क्या कर चुके हैं, उसमें ये पॉइंट सब यूज कर सकते हैं। प्रीलिम्स में इससे आना थोड़ा सा मुश्किल है, इस स्लाइड से खासकर, ठीक है। चलिए तो ये हो गया। अब नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, हम अगला चैप्टर डिस्कस करेंगे, ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन। इसमें कुछ ज़्यादा नहीं है, रोड नेटवर्क, railway, ये सब डिस्कस करते हैं, ठीक है। ये हमारे कुछ कोर्स है, आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया है ये कोर्स। इसमें सिर्फ लूसेंट ऑब्जेक्टिव में है ना, फिजिक्स और केमिस्ट्री बचा हुआ है जो कि हम लोग अभी कर रहे हैं, बाकी पूरा कंप्लीट है, ठीक है। इसमें एट्टी परसेंट से ज़्यादा कंप्लीट है और बाकी हमारा हो रहा है, ठीक है। रेगुलर वीडियो आते हैं, इस नंबर पे मैसेज, आपको वीडियो देखो, वीडियो के अनलिस्टेड वीडियो का लिंक मिलेगा और वीडियो का playlist मिलेगा और playlist भी अनलिस्टेड होता है, तो आप ज्वाइन कर लोगे ना तो आपको ये सब मिल जाएगा। आपको मैं अनलिस्टेड वीडियो का लिंक प्रोवाइड करूँगा, ठीक है। Thank you.